ताज़ा खबरों के लिए आरआरसी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
बालापुर तहसील के निम्बा फाटा में स्थित एक गादी कारखाने में शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगी। इस घटना में गादी कारखाना संचालक का डेढ़ लाख रुपयों का नुकसान हो गया। इस घटना में गादी, कपास और रुई जलकर खाक हो गई। बालापुर तहसील के अंतर्गत आने वाले निम्बा फाटा में टीन पत्थरों की खोली में रखे गए गादी और रुई में लगी आग में तकरीबन डेढ़ लाख रुपयों का नुकसान हो गया। निम्बा फाटा में गादी कारखाने के मालिक निजाम भाई के कारखाने में अचानक आग लगने की घटना हुई। पहले कारखाने से धुआं उठता दिखाई दिया, जिसके बाद देखते ही देखते आग ने भीषण स्वरूप ले लिया और कारखाना आग की चपेट में आ गया। स्थानीय नागरिकों ने आग पर काबू पाने का प्रयास किया, जिसमें वह सफल नहीं हो पाए। इसके बाद इस घटना की जानकारी उरल पुलिस थाने को दी गई, जिसके बाद थानेदार अनंतराव वड़तकर अपने दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे थे, जिसके बाद हाता के ईंट उद्योजक कापड़े का पानी का टैंकर बुलाकर आग पर काबू पाया गया। यह आग शॉर्ट सर्किट के कारण लगने की जानकारी प्राप्त हुई है। इस घटना में डेढ़ लाख रुपयों का नुकसान हुआ है। लॉकडाउन के कारण यह गादी कारखाना बंद था। इस घटना में निजाम भाई आर्थिक संकट में आ गए हैं, जिसे देखते हुए उन्हें आर्थिक सहायता देने की मांग की जा रही है। ग्राम हाथरून से काजी मेहंदी हसन की रिपोर्ट।